जय जगन्नाथ दोस्तों, अगर आपके बच्चों की या फिर किसी का भी birth certificate यानी कि जन्म प्रमाण पत्र घर बैठे बनाना चाहते हो तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। आज की इस वीडियो में घर बैठे online birth certificate बनाने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसे ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को हिट करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए ताकि मेरे चैनल का हर न्यू अपडेट आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले न्यू birth certificate apply करने के लिए अपने मोबाइल से या फिर लैपटॉप से कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लीजिए। Then search bar पे national portal of India type करके सर्च कर दीजिए। अब आपका सामने जो पहला वेबसाइट दिखाई देगी उस वाला वेबसाइट पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। अब आपका सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो चुका है। ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे आपको एक सर्च बॉक्स भी देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस सर्च बॉक्स पे आपको सिंपली टाइप करना है birth certificate. Birth certificate type करके सर्च कर दीजिए। अब आपका सामने लगभग हर स्टेट का ऑफिशियल पोर्टल देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे online birth certificate के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे अपना स्टेट पोर्टल को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपको यहाँ पे अपना स्टेट का नाम नहीं मिलता है तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है और यहाँ से नेक्स्ट पेज करके सेकंड पेज या फिर थर्ड पेज पे अपना स्टेट का नाम खोज सकते हैं। यहाँ से आपको अपना स्टेट का पोर्टल जरूर मिल जाएगा। जैसे ही आपको अपना स्टेट पोर्टल मिल जाएगा तो आपको उस वाला लिंक पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपकी स्टेट जो भी हो, लेकिन birth certificate apply करने का प्रोसेस लगभग सेम है। आप जो भी स्टेट से बिलोंग करते हो अपना हिसाब से अपनी स्टेट का लिंक पे क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पे एक स्टेट का birth certificate apply करके दिखा देता हूँ। तो जैसे ही आप अपना स्टेट पोर्टल पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह की पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ ऑनलाइन सिटीजन सर्विस एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन सिटीजन सर्विस की इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपका सामने एक पॉपअप ओपन होगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, रूरल एंड अर्बन। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो रूरल पे टिक कर दीजिए। अगर आप शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो अर्बन पे टिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर दीजिए। डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना लोकेशन सिलेक्ट कर देना है। तो दोस्तों लोकेशन सिलेक्ट करते ही आपके सामने एक इस तरह की पॉपअप ओपन होगा।
सिंपली इस क्लोज वाला ऑप्शन पे क्लिक करके पॉपअप को हटा देना है। इतना करने के बाद अब आपके सामने ऑनलाइन बर्थ सर्विस के बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे apply for birth certificate, check birth application status, download certificate, birth registration correction, इस तरह के बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। हमें यहाँ पे एक नया birth certificate apply करना है तो हमें यहाँ पे अप्लाई फॉर बर्थ NAC पे क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे अप्लाई फॉर बर्थ NAC, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारा सामने कुछ इस तरह की इंटरफेस ओपन होगा। तो हमें सबसे पहले यहाँ पे एप्लीकेंट डिटेल्स को फिल करना है। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ जिसका भी birth certificate बना रहे हैं उसका डिटेल्स यहाँ पे नहीं भरना है। जो birth certificate के लिए अप्लाई कर रहा है, चाइल्ड का मदर हो सकता है, चाइल्ड का फादर हो सकता है, या फिर कोई अन्य है, उसका ही डिटेल्स यहाँ पे भरना है। तो हमें यहाँ पे सबसे पहले टाइटल को सिलेक्ट करेंगे। जो भी नेम की आगे लगाते हैं, जैसे कि मिस्टर, मिसेस या फिर श्री, जो भी आप नेम से पहले लगाते हैं सिलेक्ट कर देंगे। Then यहाँ पे एप्लीकेंट की फर्स्ट नेम एंटर कर दीजिए। Then यहाँ पर मिडिल नेम एंड यहाँ पर एप्लीकेंट की लास्ट नेम को एंटर कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ पे एप्लीकेंट का जेंडर को सिलेक्ट कर देना है। Then यहाँ पे केयर ऑफ पे एप्लीकेंट की फादर्स फर्स्ट नेम एंटर कर देना है। Then यहाँ पे फादर्स मिडिल नेम एंड यहाँ पे एप्लीकेंट फादर्स की लास्ट नेम को एंटर कर देना है। इतना करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। यहाँ पे चाइल्ड डिटेल्स की सेक्शन में हम जिसका भी birth certificate बना रहे हैं उसका ही डिटेल्स यहाँ पे भरना है। तो सबसे पहले यहाँ पे डेट ऑफ इंफॉर्मेशन में जो भी डेट में अप्लाई कर रहे हो उसी दिन का डेट ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। Then यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ में जिस दिन बच्चे जन्म हुआ था उस डेट को यहाँ पे कैलेंडर के माध्यम से सिलेक्ट कर दीजिए। डेट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे बच्चे की जेंडर को सिलेक्ट कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ पे बच्चे का फर्स्ट नेम एंटर कर देना है। Then यहाँ पे बच्चे का मिडिल नेम एंटर करना है। अगर बच्चे की कोई मिडिल नेम नहीं है तो इस बॉक्स को ब्लैंक छोड़ सकते हैं। एंड यहाँ पे बच्चे का लास्ट नेम को एंटर कर देना है। बच्चे के नाम एंटर करने के बाद बच्चे की फादर्स की फर्स्ट नेम यहाँ पे एंटर करना है। Then यहाँ पे फादर्स की मिडिल नेम को एंटर करना है। Then यहाँ बच्चे की फादर्स की लास्ट नेम को एंटर कर देना है। फादर्स नेम एंटर करने के बाद यहाँ बच्चे की मदर्स नेम को एंटर करना है। तो उसी तरह मदर्स की फर्स्ट नेम यहाँ पे एंटर करना है एंड यहाँ पे मदर्स की मिडिल नेम एंड यहाँ पे मदर्स की लास्ट नेम को भर देना है। इतना करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। यहाँ पे परमानेंट एड्रेस को फिल करना है। तो यहाँ पे address line 1, line 2 and line 3 दिया गया है। तो हमें लाइन 1 पे विलेज एंड पोस्ट ऑफिस का नाम फिल कर देना है। Then address line 2 पे तहसील का नाम फिल करना है।
इसके बाद लाइन 3 पे डिस्ट्रिक्ट का नाम को फिल कर देना है। Then country आपकी पहले से ही फिल रहेगी। इसके बाद स्टेट भी पहले से ही सिलेक्ट रहेगा और डिस्ट्रिक्ट भी आपकी जो भी फिल किया था वो आ जाएगी। यहाँ पे अपना एरिया का पिन कोड को एंटर कर देना है। इसके बाद यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट यानी कि मोबाइल नंबर को एंटर कर देना है और यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी डाल देना है। अगर आपकी ईमेल आईडी नहीं है तो छोड़ सकते हैं। ये सारा डिटेल्स फिल करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। यहाँ पे प्लेस ऑफ बर्थ की सेक्शन में बच्चा कहाँ जन्म हुआ है, घर में हुआ है या फिर हॉस्पिटल में हुआ है, उसी के डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है। सबसे पहले यहाँ होम एंड हॉस्पिटल दोनों में से बच्चा जहाँ भी जन्म हुआ है उस पर टिक कर लेना है। Then इस एड्रेस लाइन 1 एंड लाइन 2 and line 3 में अगर बच्चा घर में हुआ है तो घर का एड्रेस फिल कर देंगे। अगर बच्चा हॉस्पिटल में हुआ है तो यहाँ पे हॉस्पिटल पे टिक करेंगे। Then यहाँ पे इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे क्लिक करते ही हम जो लोकेशन सिलेक्ट किया था उसी लोकेशन के नजदीक जितना भी हॉस्पिटल है पूरा लिस्ट यहाँ पे शो कर रहा है, तो आप देख सकते हैं। तो हमें यहाँ बच्चे जो भी हॉस्पिटल में जन्म हुआ है उस हॉस्पिटल को सिलेक्ट कर देंगे। जैसे ही हम हॉस्पिटल का नाम सिलेक्ट करेंगे उस हॉस्पिटल के एड्रेस ऑटोमेटिकली यहाँ पे भर जाएगा। इसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है। यहाँ पे अटैच डॉक्यूमेंट की सेक्शन में हमें कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे बच्चे की पेरेंट्स का एड्रेस प्रूफ वाला डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। Then इस सेकंड बॉक्स में बच्चे की पेरेंट्स का आइडेंटिटी प्रूफ वाला डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है। Then यहाँ पे अपना एरिया का कोई भी लोकल मजिस्ट्रेट से एक एफिडेविट करके अपलोड कर देना है। तीनों बॉक्स में सही तरीका से डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद लास्ट बॉक्स में बच्चे अगर हॉस्पिटल में हुआ है तो आपको एक डिस्चार्ज सर्टिफिकेट मिला होगा, उस सर्टिफिकेट को यहाँ पे अपलोड कर देना है। अगर बच्चा घर में हुआ है तो आप गांव की सरपंच या फिर काउंसिलर से एक लिखित के डॉक्यूमेंट कलेक्ट कर लेना है और अपलोड कर देना है। तो दोस्तों ये सारा डॉक्यूमेंट सही तरीका से अपलोड करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया गया है सेम टू सेम इस बॉक्स में एंटर कर देंगे। Then यहाँ पे डिक्लेरेशन पे टिक करना है। इतना करने के बाद सबमिट की इस ऑप्शन पे क्लिक करके सबमिट कर देना है। तो दोस्तों सबमिट करने के बाद आपके सामने इस तरह की एक पॉपअप ओपन होगा। यहाँ पे देखने को मिलेगा NSC application has been submitted. तो यहाँ पे एनएससी एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। इसके बाद date of information, date of birth की father's name, mother's name, address, पूरा डिटेल्स इस पॉपअप पे देखने को मिलेगा।
तो आप यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट कर लीजिए या फिर एक प्रिंट आउट निकाल लीजिए, ताकि इसमें दिया गया एप्लीकेशन नंबर से आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर सकते हैं या फिर अपना birth certificate भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप आपकी एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना चाहते हो तो यहाँ से आपको होम पेज पे आ जाना है। Then online citizen service की इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे रूरल एंड अर्बन दोनों में से आप जिस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, ग्रामीण या फिर शहरी, सिलेक्ट कर लीजिए। Then यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कर लीजिए। Then यहाँ लोकेशन सिलेक्ट करेंगे। Then इस पॉपअप पेज को क्लोज करना है। इतना करने के बाद यहाँ पे आपको चेक बर्थ एनएससी स्टेटस, जी हाँ दोस्तों, चेक बर्थ एनएससी स्टेटस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे सर्विस का नाम birth certificate सिलेक्ट करेंगे। Then यहाँ इस कैलेंडर की मदद से डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर देंगे। Then यहाँ पे एनएससी एप्लीकेशन नंबर को एंटर करना है। जो स्क्रीनशॉट आप लिया है उसी पे आपको एनएससी एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। अगर आप स्क्रीनशॉट नहीं लिया है गलती से, फिर भी आपकी मोबाइल नंबर पे एक एसएमएस आएगा और उसी में आपको एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। तो आपको सिंपली उस एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पे एंटर करना है। एप्लीकेशन नंबर एंटर करने के बाद सर्च वाला ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर देना है। दोस्तों इतना करने के बाद आपकी एप्लीकेशन स्टेटस देखने को मिल जाएगा। इसी तरह से बहुत ही आसानी से birth certificate घर बैठे बैठे आप बना सकते हैं। जब आपकी birth certificate बन जाएगा तो स्टेटस में शो भी हो जाएगा और आप यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास के बेल आइकन को हिट करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए। फिर मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय जगन्नाथ, धन्यवाद।